ओम शांति।
Jeevan me Madhurta ka gun dharan karna hi mahaanta hai. कोई आपके साथ बड़ा अच्छा व्यवहार करे, बड़ा अच्छा लगता है। सब मेरे साथ बड़े मधुर स्वभाव के और मधुर व्यवहार के मिले, बड़ा अच्छा लगता है। नहीं, सब अच्छी अच्छी बात करें, अच्छी अच्छी बात के साथ मेरा व्यवहार उनका बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन ये मैं खुद ही बनूं, बड़ी मेहनत है, क्योंकि जैसे जैसे सामने सिचुएशन आती है वैसा व्यवहार बनता जाता है। तो महान तो नहीं बन पाते, पर महान आत्माओं से संपर्क जरूर चाहिए कि सभी मेरे को जो मिले वो महान होने चाहिए, यानी मेरे साथ जो व्यवहार करे वो मधुर स्वभाव वाला होना चाहिए। अगर किसी का स्वभाव खराब हुआ तो फिर हम उसको सुनाएंगे जरूर कि तुम्हारा स्वभाव ठीक नहीं है या तुम ठीक नहीं हो। तो ये गुण दूसरों के लिए नहीं है, अपने लिए। जीवन आप दूसरों का तो नहीं जी रहे हो, अपना जीवन जी रहे हो। तो अपने जीवन में जहां पर आप जो भी दूसरों से उम्मीद लगाते हो वो जरा अपने अंदर झांक के देखिए मुझ में कितनी आती है। हम दूसरों से यही उम्मीद लगाते हैं, सब मेरे साथ अच्छा व्यवहार करें, सबकी बोलचाल अच्छी हो, कोई मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। अब यही सारी चीजें अगर हम अपने लिए अप्लाई कर दें, मेरी बोलचाल सबसे अच्छी हो, मैं किसी को डिस्टर्ब ना करूं, तो सबसे पहले आएगा मैंने किया किया ऐसे, मैं तो किसी को डिस्टर्ब नहीं करता। पर दूसरे होते हैं, और अगर हर कोई अपने आप में अपनी चेकिंग करने लगे तो महानता आती है। इसीलिए जीवन जो है वो दूसरे के जीवन को जीवन नहीं कहा जाता, अपने जीवन को जीवन कहा जाता है, है ना। हम अपना जीवन जी रहे हैं ना, तो उसमें ये जरूर देखें कि मधुरता का गुण कितना है। जो भी आप दूसरों से उम्मीद लगाते हैं वो जरा अपने में देख लें तो वहीं पर महानता आ जाएगी। नहीं, आपके साथ सब कैसा व्यवहार करें, आपके सम्मुख सब कैसे बैठे, किस तरह से डील करें, वही आप अपने साथ देख लें। तो Jeevan me Madhurta ka gun dharan karna hi mahaanta hai. तो किसका जीवन? चेकिंग अपने में करो, चेकिंग दूसरे में नहीं करो कि उसमें कितने गुण है या वो क्या करता है, ये क्या करता है। चेकिंग हमेशा अपनी करो कि मुझ में क्या कमी है, जो दूसरों का मेरे साथ ऐसा व्यवहार है ना, ये चेकिंग जरूर किया करो, क्योंकि सब तो खराब नहीं हो सकते। मैं इसको भी छोड़ दूं, उसको भी छोड़ दूं, इसको भी छोड़ दूं, और फिर लास्ट में पता लगे मैं अकेला ही रह गया, तो गड़बड़ अपने में ही होगी।
ये भी छोड़ा, वो भी छोड़ा, वो भी छोड़ा, इसको छोड़ा, उसको छोड़ा, तो फिर बाप को भी अच्छे से टाइट पकड़ के रखो ताकि Baba आपको समझानी अच्छी टाइट वाली दे सके और बता सके कि तुझ में क्या कमी है। तो Baba ये सारी समझानियाँ हर एक के लिए अपने स्व के लिए कहता है, दूसरों की बात ही नहीं Baba कहता है कि आपके पड़ोसी का क्या हाल है, आपके साथ वाले का क्या हाल है, जाके उसकी चेकिंग करके बैठो, नहीं, अपनी करो। तो जो भी आपको जो दूसरों से चाहिए वो जरा चेकिंग अपने अंदर कर लें तो हमारे अंदर सही मायने में महान आत्माओं वाले लक्षण आ जाएंगे। तो Jeevan me Madhurta ka gun dharan karna hi mahaanta hai. ओम शांति।